नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो ख़ास तौर पर पुरुषों के लिए है। जी हाँ, वो पुरुष जो किसी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं, ये एक प्रचंड महिला वशीकरण है। जी हाँ, या कोई महिला भी दूसरी महिला को अपने वश में करना चाहती है तो भी वो इस विधि को अपना सकती हैं। जैसे कई बार सास बहू में अनबन हो जाती है और वो अनबन इतनी ज़्यादा हो जाती है कि जो बात है वो तलाक तक आ जाती है, रिश्ते टूटने लगते हैं। जी हाँ, क्योंकि जब घर में अनबन होती है, सास बहू में अनबन होती है, तो पति पत्नी का रिश्ता भी बीच में आ जाता है और वो टूटने की कगार पर आ जाता है। तो ऐसे में अपने हर रिश्ते को बचाने के लिए, सास बहू के रिश्ते को बचाने के लिए, बेटे और बहू के रिश्ते को बचाने के लिए, पति पत्नी के रिश्ते को बचाने के लिए ये जो वशीकरण है, ये स्त्री वशीकरण बहुत ही प्रचंड वशीकरण है। तो आइए समय बर्बाद ना करते हुए इस स्त्री वशीकरण के बारे में मैं आपको बताती हूँ, लेकिन ध्यान रखिएगा ये वशीकरण आप तभी कीजिएगा जब आप इस बात के लिए श्योर हों कि आपको उस महिला को अपने वश में करना है, अन्यथा मत कीजिएगा, क्योंकि इस वशीकरण के बाद वो महिला आपके आसपास ही रहेगी, आपसे दूर नहीं जाएगी। वो चाहेगी कि अपना सारा वक्त, अपना हर वक्त वो सिर्फ आपके साथ बिताए। ऐसा अगर आप चाहते हैं, एक प्रेमी है, अपनी प्रेमिका को अपने पास चाहते हैं, चाहते हैं कि हमेशा आपके साथ रहे, तो इस वशीकरण का सही प्रकार से प्रयोग कीजिएगा। तो आइए बताते हैं कि आपको इस वशीकरण को करने के लिए सामग्री क्या-क्या चाहिए। आपको शमशान की राख की आवश्यकता होगी, क्योंकि ये जो राख है ये बहुत शक्तिशाली होती है। इसके द्वारा किया गया वशीकरण कभी असफल हो ही नहीं सकता अगर तरीका सही है तो। और आपको चाहिए थोड़ा सा मछली का तेल। जी हाँ, ध्यान रखिएगा तेल मछली का ही हो, इसलिए इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिए कि इसमें जो सामग्री है ये इस प्रकार की सामग्री है कि इनसे किया गया वशीकरण असफल होने का सवाल ही नहीं उठता। तो आइए आपको क्या करना है, आपको एक कांच की शीशी लेनी है और शीशी के अंदर आपको जो राख आप लेकर आएंगे, और ये राख भी आपको सिर्फ शनिवार के दिन लानी है। ध्यान रखिएगा कि शमशान से आपको शनिवार के दिन राख लानी है। उस राख को आपको शीशी में डालना है और मछली का जो तेल है वो उस राख में मिला देना है। उसके बाद सात दिन तक इसे अपने पास रखना है। दर्शकों, शमशान की जो राख होती है वो बहुत तकलीफ़ भी दे सकती है, तो इसलिए इस राख को आप अपने घर के बाहर सुरक्षित रखिएगा, घर के अंदर ना लाएं। जी हाँ, तो इसके बाद आपको शीशी में रखकर उसे सात दिन अपने पास रखना है, अपने अंडर में रखना है कि भाई ये हमारे आसपास ही रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और सात दिन बाद आठवें दिन आपको ये जो मिट्टी का और जो राख है, ये जो राख है जो आपने उसमें तेल में डाली थी, मछली के तेल में जो आपने राख डाल के रखी थी, ये पावरफुल हो जाती है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप वो राख उस मछली के तेल में मिला रहे होंगे तो आपको एक मंत्र का उच्चारण भी करना है और इस मंत्र का उच्चारण करते हुए आपको इस राख को रख देना है सात दिन बाद। और जब आपको ज़रूरत पड़े तो आप इस राख को उस व्यक्ति के ऊपर फूंक दीजिए, यानी उस महिला के ऊपर फूंक दीजिए और देखिए किस तरह वो महिला आपके ऊपर लट्टू हो जाती है, सिर्फ आपकी होकर रह जाती है। आइए बताती हैं कि वो मंत्र क्या है। मैं आपको बताती हूँ कि वो प्रचंड मंत्र क्या है और वो मंत्र है ओम क्लीम स्वाहा। जी हाँ, बस इतना ही मंत्र है, ओम क्लीम स्वाहा। इस मंत्र का जाप आपको करना है, 21 बार आपको मंत्र पढ़ना है और मंत्र पढ़ने के बाद जब आप ये शीशी आप रख लेंगे अपने पास, सात दिन बाद ये मंत्र के माध्यम से राख जो है मछली के तेल में बहुत पावरफुल हो जाती है। इस तरह जब आप इसका प्रयोग करेंगे तो इसके प्रयोग से आप जो है इस तेल के प्रयोग से, इस राख के प्रयोग से आप उस महिला को अपने वश में कर सकते हैं और अपना आप बना सकते हैं। तो दर्शकों, विधि समझने में कोई परेशानी हो या कोई ऐसी समस्या जिसका समाधान नहीं हो पा रहा है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर गुरु माता को कॉल कर सकते हैं। गुरु माता को कॉल कर कर अपनी हर समस्या का समाधान कर सकते हैं, क्योंकि आपकी हर समस्या का समाधान आपसे सिर्फ और सिर्फ एक कॉल पर ही दूर है। एक कॉल करें, गुरु माता से बात करें और गुरु माता से बात कर कर अपनी समस्या का समाधान करें। और आपको क्या करना है, आपको स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करना है, गुरु माता से बात करनी है, अपनी समस्या उन्हें बतानी है और वो बैठे-बैठे आपकी समस्या का समाधान करेंगी और आपको जो है आपके जीवन से दुखों को, आपके जीवन से खुशियों को वापस ले आएंगी और दुखों को दूर कर देंगी। तो फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। समस्या हो तो कॉल कीजिए और अपनी समस्या का समाधान कीजिए। जय माता दी।